स्वागत है दोस्तों आपका अपने YouTube channel Roj kya karu में। राधे राधे, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। दर्शकों, इस वीडियो में आज आपको बहुत ही सरल और सुंदर सा उपाय बताने जा रही हूँ। यह उपाय आपको प्रदोष के दिन करना है। प्रदोष के दिन का बड़ा विशेष महत्व होता है। यदि आप किसी कार्य को लेके परेशान हैं, नौकरी के लिए, व्यापार के लिए, धन संपदा के लिए, या आप किसी भी मनोकामना की पूर्ति के लिए इस उपाय को कर सकते हैं। पूजनीय पंडित जी कहते हैं, आप प्रदोष के दिन बन सके तो प्रदोष काल में आपके आसपास जो भी भगवान शंकर जी के मंदिर हो, छोटी बड़ी जो भी मंदिर हो, आप उस मंदिर में एक लोटा जल अपने घर से लेके जाइएगा। साथ में आपको लेना है एक चावल का दाना और एक बेलपत्र। आप सर्वप्रथम भगवान शंकर जी के शिवलिंग पे एक चावल का दाना रखिएगा, उसके ऊपर बेलपत्र रख के आप एक लोटा जल यदि भगवान शंकर जी के शिवलिंग पे समर्पित कर देते हैं, आपकी जो भी मनोकामना हो उसके लिए प्रार्थना करते हुए प्रदोष के दिन आप इस उपाय को चार से पांच प्रदोष करते हैं। पूजनीय पंडित जी हैं कि आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी। दूसरा उपाय दर्शकों, यदि आप मंदिर नहीं जा सकते, मंदिर जाते हैं तो भी आप इस उपाय को कर सकते हैं, व्रत करते हैं तो भी, आप व्रत नहीं करते हैं तो भी आपको तीन दीपक तीन स्थानों पे लगाना है। एक दीपक आपको लगाना है घी का प्रदोष काल में भगवान शंकर जी के मंदिर में, और दूसरा दिया आपको अपने घर के मुख्य द्वार पे, मुख्य द्वार यानी कि जो मेन गेट होता है वहाँ पे लगाना है, और तीसरा दीपक आपको लगाना है बेलपत्री के वृक्ष के नीचे। जो भी व्यक्ति प्रदोष के दिन तीन दीपक तीन स्थानों पे प्रज्वलित करते हैं उनकी मनोकामना पूरी होती है, उनके घर में माँ लक्ष्मी अस्थायी रूप से वास करती हैं, कभी धन संपदा की कमी नहीं आती है। तो आप इस उपाय को जरूर करें। और जो भी भाई बहन चैनल पे पहली बार आए हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, कमेंट में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम जरूर लिखें।